जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हस्तरेखा से जुड़ी हुई कुछ ऐसी जानकारियाँ प्राप्त करेंगे जिनसे आप खुद अपने हाथ की रेखाओं को देखकर ये जान सकते हैं कि आपकी आयु कितनी है। यानी हस्तरेखा विज्ञान से हम अपने जीवन में होने वाली घटनाओं को जान सकते हैं। हम अपने जीवन में होने वाली हर एक घटना के बारे में पहचान कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आयु के बारे में जानेंगे कि आपके हाथ में वो कौन सी रेखा है जिससे हम अपनी आयु का पता कर सकते हैं कि हमारी आयु 50 वर्ष तक की होगी या पिछहत्तर वर्ष तक की होगी 80 वर्ष तक की होगी, या कब कब हमारी लाइफ में हमें मुसीबतें झेलनी पड़ेंगी, कब कब हमारा स्वास्थ्य खराब होगा। तो ये सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो हमारे हाथ में अगर हम रेखाओं को देखें तो कुछ रेखा तो ऐसी होती हैं जो जन्म से ही होती हैं। ये रेखाएँ कम ही बदलती हैं या कहें तो ना के बराबर बदलती हैं। एक लाइफलाइन है, एक हेडलाइन है और एक हार्टलाइन है। ये रेखाएँ जन्म से ही हमारे हाथ में होती हैं और कुछ रेखाएँ ऐसी हैं जो हमेशा बदलती रहती हैं आपके कर्म के आधार पर। ये रेखाएँ इनको सपोर्ट करती हैं। बहुत सी ऐसी रेखाएँ हैं जो समय समय पर बदलती रहती हैं, लेकिन ये तीन रेखाएँ ऐसी ही रहती हैं, बहुत कम ये रेखाएँ बदलने को मिलती हैं। तो इन्हीं में से दो रेखाओं के ज़रिए हम आज आयु का पता करेंगे कि आपकी आयु कितनी है। एक तो हम लाइफलाइन के बारे में जानेंगे। लाइफलाइन के आधार पर या अपने हाथ में लाइफलाइन को देखकर आप कैसे पता कर सकते हैं, और दूसरी हम जानेंगे मणिबंध रेखा को देखकर। मणिबंध रेखा को देखकर आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपकी उम्र कितनी है। और भी कई ऐसे तरीके होते हैं और भी कई ऐसी लाइन होती हैं हमारे हाथ में जिनसे हम व्यक्ति की आयु का पता कर सकते हैं, लेकिन आज हम लाइफलाइन और मणिबंध ये दो रेखाओं के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले मणिबंध रेखा के बारे में जान लेते हैं। तो ये जो रेखा होती है, ये होती है मणिबंध रेखा आपके हाथ के, जो आपके हाथ, जो आपकी कलाई है, जो आपकी कलाई से हथेली को जोड़ती है, उसको मणिबंध रेखा कहते हैं। और इसी मणिबंध रेखा पर बने निशान से व्यक्ति की आयु के बारे में जानकारी भी मिलती है। तो ये जो रेखाएँ होती हैं, किसी के हाथ में एक रेखा होती है, किसी के हाथ में दो होती हैं, किसी के हाथ में तीन होती हैं, और जो बहुत ही ज्यादा भाग्यशाली उसके हाथ में चार भी होती हैं। तीन रेखा भी भाग्यशाली लोगों के हाथ में ही देखने को मिलती है। साथ में इनकी गहराई से भी ये जांचा जाता है कि किस तरह का जीवन आपका रहेगा।
तो देखिए, अगर आप अपने हाथ के नीचे कलाई में देखें, जो ये स्थान है तो यह मणिबंध रेखा है। अगर आपके हाथ में इस कलाई पर मणिबंध रेखा एक है तो एक रेखा को हम 25 वर्ष की आयु बताते हैं। अगर आपके हाथ में एक रेखा है तो आपकी आयु 25 वर्ष है। और अगर आपके हाथ में दो मणिबंध रेखाएँ हैं तो जातक की उम्र 50 वर्ष होती है। एक रेखा 25 की, दूसरी रेखा 25 की। और अगर आपके हाथ में मणिबंध रेखा तीन है तो आपकी आयु पिछहत्तर वर्ष होगी। और अगर चार हैं तो ऐसी तो भाग्यशाली रेखा भाग्यशाली लोग ही होते हैं जिनके हाथ में चार रेखाएँ होती हैं तो वो संपन्न और दीर्घायु वाले होते हैं। तो ये ऐसी रेखाएँ हैं जिनसे आप बड़ी ही आसानी से अपनी उम्र का अंदाज़ा लगा सकते हैं। साथ में इसी मणिबंध रेखा से निकलकर एक रेखा शनि पर्वत, यानी जो आपकी बीच की उंगली है उसको शनि पर्वत बोलते हैं, वहाँ तक अगर सीधी जाती है तो वो जातक तो बहुत भाग्यशाली होता है और भाग्य चमकने की उम्मीदें हंड्रेड परसेंट होती हैं ऐसे जातक की। और अब हम जानेंगे जीवन रेखा के आधार पर कि जीवन रेखा से आप कैसे अपनी उम्र का पता कर सकते हैं। तो जीवन रेखा, देखिए जो पुरुष होते हैं वो अपना सीधा हाथ देखते हैं और जो महिलाएँ होती हैं वो अपने उल्टे हाथ में देखती हैं। तो अगर आप अपनी जीवन रेखा को देखें, जीवन रेखा कौन सी है? जीवन रेखा ये है जो कि आपके अंगूठे के नीचे शुक्र पर्वत को घेरे रहती है, गोलाई में शुक्र पर्वत को घेरे होती है, ये रेखा होती है जीवन रेखा। ये रेखा इंडेक्स फिंगर के नीचे स्थित गुरु पर्वत के आसपास से ही शुरू होकर और हथेली के अंत यानी कि जो मणिबंध रेखा है उस तक जाती है। तो इसी रेखा से अंदाज़ा लगाते हैं, इसी रेखा से जानते हैं कि आपकी उम्र कितनी होगी। तो अगर ये रेखा गोलाई धारण किए हुए नीचे मणिबंध रेखा तक जाती है, बिना कटी टूटी फूटी कोई भी आ, इसमें कोई जाली नहीं है, बहुत गहरी है, तो आप बहुत अधिक स्वास्थ्य संपन्न व्यक्ति हैं और आपकी उम्र जो है वो 80 से 100 वर्ष तक हो सकती है। वैसे आजकल जो हम उम्र का अंदाज़ा लगाते हैं वो 70 वर्ष तक लगाते हैं, तो वही आपकी उम्र, पूर्ण उम्र आपकी रह सकती है ये, और बहुत ही स्वास्थ्य स्वस्थ जीवन रहेगा आपका अगर ये गहरी है जो आपकी जीवन रेखा है। हमारी जो जीवन रेखा है वो जिस तरीके से आपको दिखती है, जैसे वो चलती है, उसी हिसाब से हमारे जीवन में भी घटनाएँ होती रहती हैं। अब अगर हम अपनी जीवन रेखा को कुछ हिस्सों में बांट लें, आप सबसे ऊपर यहाँ शुरू कर सकते हैं।
चार साल से शुरू कर सकते हैं और नीचे वाले पॉइंट पर आप सत्तर लगा सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको इसी तरह से विभाजित करें। इसका जो आप आ, मिडिल अगर निकालें तो वो हम निकालते हैं थर्टी सिक्स, या आप पचास भी लगा सकते हैं अब उम्र के हिसाब से। तो हमने इसको सेंटर पॉइंट दे दिया, उसी हिसाब से हम इसको डिवाइड कर देते हैं कि कितने कितने वर्ष, छह, बारह, अठारह। तो जब आप अपनी जीवन रेखा को देखें और देखें कि इसमें कहाँ कट हो रखा है, और जिस सबसे पहले आप इसको अपने पेन से चिन्हित कर लें इस जीवन रेखा को, उसके बाद उस पर नंबर आप इस तरीके से लगा सकते हैं और फिर उसको आप सेंटर पॉइंट में नंबर लगाएं पचास या फिर छत्तीस आप लगाएं। उसके बाद आप देखें आपकी जीवन रेखा जहां भी कट होगा आपके जीवन के उस वर्ष में आपको तकलीफें देखने को मिलेंगी। जिस भी अगर शुरू में है तो अगर छह साल के पास आपका कट है या कटी हुई है रेखा और फिर से जुड़ गई है तो तब आपके स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हुई होंगी जहां आप मुश्किल से आपका जीवन बचा होगा। और अगर ये रेखा आधे तक ही रहती है तब आपकी उम्र 40 से 50 वर्ष तक रहेगी। और उस, उसी हिसाब से इस रेखा को आप देखें कि ये मणिबंध रेखा से कितने ऊपर रहती है तो उसी हिसाब से आपकी उम्र भी होनी है। और अगर ये यहाँ बीच में से कटकर नीचे जाकर फिर से जुड़कर नीचे मणिबंध तक पहुंचती है तो यानी आपको इस समय पर स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां अच्छी खासी देखने को मिलेंगी। तो स्वास्थ्य का ध्यान रखना आप शुरू कर सकते हैं, कुछ चीजों को तो आप ठीक कर ही सकते हैं। तो इसी तरीके से आप अपनी जीवन रेखा के आधार पर अपनी जीवन रेखा को देखकर अपनी उम्र का अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी उम्र आपकी रहेगी। और वहीं अगर ये रेखा बहुत ही ज्यादा डार्क है तो आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा, लेकिन अगर इस रेखा पे बहुत अधिक कट है तो स्वास्थ्य बहुत ज्यादा खराब रहेगा। और ये रेखा भी बहुत हल्की है, गाढ़ी रेखा नहीं है, तो ये रहेगा कि आप जीवन में काफी बीमारियों को झेलते झेलते आगे बढ़ रहे हैं। तो कुछ इस तरीके से आप इस रेखा के आधार पर अपनी खुद से जीवन रेखा के आधार पर उम्र का अंदाजा लगा सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें।